अलोब उच्चीनेल hi aasya bestimmt मैं बनाने जारी हूं भरवापरवल करी के लिए मैंहें दो अध्रयवा और्ग रमची है शे परवा ले लिया है दो आलू और धनिया बत्ता तो चलिए पहले आलो को बॉइल कर लेता है परवल पकी सब्चिया बाकी सब्चिया भी काट लेके जो तो पूरा ग्रेवी का मिक्सचर होगा यहां भी चोटे चोटे प्याच काट कर लिया है और परवल की बीज निकाल लिया है आलो भी बॉयल हो गया अब इसमें स्टफिंग भरनी है जो प्याच पर फ्राई करके पूरा मैं स्टफिंग रेडी करूंगी तो चलिए प्रोसेसिंग में चलते हैं कि स्टफिंग रेडी करने के लिए मैंने यह पर करहाई गरम करने के लिए रख दिया है कि इसमें थोड़ा सा तेल एट करेंगे तेल को गरम होने देंगे देखिए तेल हमारा गरम हो गया है अब इसमें हम छोटे-छोटे कट किया हुआ प्याज आलो और परवल के इसमें देखिए देखिए को डाल देंगे इसको हम चलाते हुआ पकालेंगे हाप चमश नमक हाप चमश मिर्च पाउडर हाप चमश हल्दी पाउडर जीरा पाउडर तरह सा धनिया पाउडर पचले इसको मिक्स करके हम इसको पका लेंगे मैंने इसको चलाते हुए कर दिया है तो चमश की मदग से हम इसको अंदर स्टफ कर देंगे देखिए मैंने इक परवल में स्टफ्ट कर लिया है ऐसे करके देखे, परवल में pew mnen स्टफिंग भड़ा दोंगी फिर आपो दिखाते हूं कि इधिकि prestat परवल रिंगे कर लिया है जो थो ड़ा सा ने दो ने तो मैं दो इत्रम इसोओ ग्रेवी में निकालने के बाद हम इसी में ग्रेवी की मसाला भी फ्राइ करेंगे जलिए तेल को गरम होने देते हैं तेल हमारा गरम हो गया है इसमें अभी हमें एक एक करके स्टफ किया हुआ परबल डाल देंगे परबल को हमारा प्राई हो जाए तो निकाल देंगे इसी तेल में हम मिक्षर किया हुआ मसाला एड़ कर देंगे मसालो को हम फोरी जब तीन से चार मिंट के लिए इसको पका लेते हैं तीन से चार मिंट के लिए मैंने इसको पका लिया है अभी हम इसमें मसाला एड़ करेंगे एक चमच नमक एक चमच छल दी पाउडर एक चमच मेर्च पाउडर एक चमच धनिया पाउडर एक चमच जीगा पाउडर और एक चमच चिली पाउड़ से मिला लाओं लिया हुआ पाउड़ से तीन से चार मिनिट के लिए चलाते हुए तका लेंगे मेडियान प्लेंड है अब अब तकाउड नालो लिया था इसको मसाले में डाल देंगे अब हम प्लेच चलाते हुए एक चिली मसाले के साथ पका लेंगे मसाला हमारा रेड़ी है इसमें पानी आट कर देंगे मैंने इसमें दो ब्लास पानी आट कर लिया है और हम इसमें बॉइल आने देंगे इसमें भी बॉइल आ गया है इसमें एक चमच गरम मसाला आट कर देंगे अब हम इसमें परवल को डाल देंगे मैंने सारे परवल इसमें डाल दिया है इसको हम 3-4 मेट के लिए बॉइल कर लेंगे आट करेंगे अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट में जरूर बताना और अगर मेरे चैनल पर नए हो तो जरूर सब्सक्राइब कर के जाएगा थाइंको वाचिंग नेक्स वीडियो में नेक्स रेसीवी के साथ मिल जाए तब त